आज samakalan चैप्टर का एक्सरसाइज 7.7 मैं कंप्लीट कराऊंगा। और एक बात मैंने सुना है, अपने कमेंट्स में देख रहा था आप लोगों के बीच में कि सर क्या गारंटी है कि मैं आपकी वीडियो देखूंगा तो मुझे ज़्यादा समझ में आएगा। तो यार इस बात की तो गारंटी आप स्वयं चेक कर सकते हो। यार मेरी वीडियो देख के शक करते हो। मेरे से जितने भी छात्र पेड कोर्स में जुड़े हैं वे लोग आज तक मुझे नहीं छोड़े, और नहीं तो अगले साल अपने भाइयों को बहनों को मेरे से ही पढ़ने के लिए सीधे कह देते हैं कि यूट्यूब पर अगर पढ़ना है तो किसी से नहीं पढ़ना, सीधे एम SOLUTION वाले सर से पढ़ना है। मैथ में अच्छे नंबर लाना है तो मेरे से वो लोग कहते हैं। और यार मुझसे पढ़ रहे हो तुम, एक बार जुड़ो तो देखो तो। और मैंने पढ़ाने का तरीका बहुत यूनिक कर दिया है। आप पूरा यूट्यूब पर किसी और का कोर्स लेते हैं तो क्या करते हैं आप, दो दिन चार दिन बाद आप पछताते हैं। फिर आप क्या करते हैं, दूसरे टीचर का कोर्स खरीदते हैं। एक टीचर का कोर्स लेने के बाद दूसरे का लेते हैं, वहाँ से भी संतुष्टि नहीं हुई तो तीसरे का लेना ही नहीं चाहते हैं, क्योंकि पैसे की भी तो बात है, पैसा भी तो आपका फूंका जा रहा है। तो प्यारे बच्चों, आप सोच समझ करके पढ़ाई कीजिए। कभी सस्ते के चक्कर में अपने पैसे को, अपने समय को, अपने कैरियर को बर्बाद मत करो यार। सच बता रहा हूँ, तुम्हारी मुझे बहुत तकलीफ़ महसूस होती है जब ये कहते हो कि सर मैंने उनका कोर्स लिया था, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया, मैंने किसी तरह हिम्मत जुटाया, आपका कोर्स लिया हूँ सर, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो मैं वहाँ पर मैं दुखी होता हूँ थोड़े समय के लिए कि एक बच्चा किसी का कोर्स ले करके प्रॉब्लम में फंसा, अपने आप को ठगा हुआ महसूस किया और उसके बाद वो किस तरह से मुझसे हिम्मत जुटा पाया मेरा कोर्स लेने के लिए। ऐसे बच्चों की हिम्मत का मैं बहुत ही दास दूंगा। लेकिन अब मैं आपको स्पष्ट बता देना चाहता हूँ कि मेरे पढ़ाने का जो तरीका है वो ऑफलाइन कोचिंग से भी ज़्यादा बेहतर है। क्यों? क्योंकि ऑफलाइन कोचिंग में क्या हो रहा है आजकल, लोग पढ़ाते जाएंगे आपको और आपकी जो गलतियां हैं उस पर आपको डांटेंगे नहीं, आपकी टेस्ट की कॉपी वो ठीक से नहीं चेक करेंगे, ऐसे टेस्ट लेकर चेक करेंगे जैसे कि उनको कोशिश करना ये है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिले ताकि आप खुश रहें, आप मोटिवेट रहें कि मेरा मैथ बहुत तेज़ है, आपके माँ बाप भी खुश रहें आपकी टेस्ट की कॉपी जान करके कि हाँ मेरा बच्चा सौ में से अस्सी नंबर पचासी नंबर हमेशा टेस्ट में लाता है और मेरा बच्चा बहुत बढ़िया पढ़ रहा है और इसके पढ़ाने वाले सर जी बहुत बढ़िया पढ़ा रहे हैं। तो इससे क्या होगा, वो जो ट्यूशन पढ़ाने वाले ऑफलाइन टीचर हैं उनके पास आपके घर से फीस लगातार आता रहेगा। उनको क्या, उनको अपनी फीस लगातार आने का मेंटेनेंस करना है। लेकिन हमारे वहाँ ऐसा नहीं है।
हम आपकी कॉपी चेक करेंगे तो आपकी कॉपी में दस लाइन अगर आपने एक सवाल में लिखा तो दसों लाइन मैं चेक करता हूँ। दस लाइन में अगर थोड़ी सी गलती है माइनस की, प्लस की, बराबर के चिन्ह की, ब्रैकेट की, तो मैं वो सब भी ध्यान देता हूँ, उस पर भी आपको डांटता हूँ। भरे क्लास में सबके सामने आपकी कॉपी यहीं देखूंगा, इसी बोर्ड पर सारे बच्चों के बीच में आपकी बेइज्जती करूंगा। आप बुरा मानिएगा छोड़ दीजिएगा तो मुझे उसका गम नहीं है, आप अच्छा मानिएगा उसको सुधार लीजिएगा तो मुझे उसकी खुशी है, आपका फ्यूचर अच्छा होगा। आपने सुना नहीं है कि यार मैं तो मैथ का पेपर बोर्ड एग्जाम में पूरा करके आया था, बी कॉपी भर के आया था, सी कॉपी भर के आया था, पंचानवे नंबर किया था, टाइम मिला होता तो सौ में सौ कर दिया होता। लोग पेपर दे के आते हैं, इसी तरह से बोलते हैं, लेकिन जिस दिन रिजल्ट निकलता है उस दिन क्या कहते हैं, ये कैसे हो गया मेरे साथ, मुझे पंचानवे नंबर मैंने किया था, अगर कितना भी काटे पाँच नंबर काट देगा, नब्बे तो देना ही चाहिए था। मेरी कॉपी गलत चेक की गई, शराब पी के चेक किया किसी ने, किसी ने जानबूझ के काट दिया, स्कूल में लोगों ने बदल दिया, मतलब अपनी कमी उनको दिखी नहीं कभी, क्योंकि उनकी कॉपी की कमी उनके ट्यूशन टीचर ने कभी दिखाया नहीं। तो जब वो दिखाया नहीं तो बच्चे ने देखा नहीं, रिजल्ट देखा तो उसने तीन लोगों को पकड़ लिया। पहला कि स्कूल में कॉपी चेंज कर दिए होंगे पैसा लेके दूसरे बच्चों का, तीसरे बच्चों का। तीस, दूसरा कि नंबर देने वाले ने जानबूझ के नंबर काट दिया। तीसरा कि यार पी करके नंबर का कॉपी चेक किया होगा। भाई तुम यही ना कहोगे, गालियाँ दोगे, बस इतना ही कर सकते हो ना। लेकिन सच में जो भी नंबर कटा है आज तक, वो बच्चे की कॉपी की वजह से कटा है। मैं गारंटी लेता हूँ कि आप बहुत पढ़ने में अगर तेज हैं, किसी दूसरे चैनल का कोर्स खरीदे हैं, ऑफलाइन ट्यूशन पढ़ते हैं, ऑनलाइन हमारा मत पढ़िए, मात्र हमारा दस रुपये वाला कोर्स लीजिए। दस रुपये वाला कोर्स कैसे मिलेगा आपको? कहेंगे सर जी कौन कोर्स दस रुपये का है, जरा मैं दिखा दे रहा हूँ, तुम लोगों रुक जाओ। हाँ, अब ये डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिल जाएगा, स्क्रीन पर भी चल ही रहा है, इस नंबर पर फ़ोन करना, करना सर मुझे आपका दस वाला कोर्स चाहिए, तो मैं दस रुपये के डेमो कोर्स में आपको जोड़ूंगा, मैं आपको वीडियो कॉल पढ़ाऊँगा, मैं आपको वीडियो कॉल पढ़ाऊँगा फेस टू फेस बात करते हुए, और आपको मैं एक सवाल दूंगा, जो भी आपको बढ़िया से आता होगा वही सवाल मैं आपको दे दूंगा। लो भाई लगा के भेजो तुरंत, वीडियो कॉल पे दूंगा, तीन मिनट चार मिनट पाँच मिनट का समय दूंगा, पाँच मिनट में सवाल करके मुझे भेजोगे, इसी डिजिटल बोर्ड पर, इसी बोर्ड पर मैं चेक करूंगा, ठीक है, और बताऊंगा कि तुम गलत किए हो, लेकिन तुम सोचोगे कि मैं सही करके भेज रहा हूँ, तुम सोचोगे कि मेरा सवाल सही है, तुम मुझे भेज दोगे चेक करने के लिए, मैं यहीं पे चेक करूंगा, तीन नंबर का सवाल रहेगा तो दो ही नंबर पाओगे, एक नंबर तुम्हारा कट जाएगा। क्यों कटेगा वो मैं दिखाऊंगा प्रूफ, और तुमको स्वीकार करना पड़ेगा कि हाँ सर गलत है।
लेकिन यही गलती अगर तुम्हारे ट्यूशन टीचर ने नहीं बताया ऑफलाइन वाले ने, तुम यही गलती बोर्ड परीक्षा में मैथ के पेपर में तीस क्वेश्चन आते हैं, तो तीस क्वेश्चन में अगर तुम वही गलती रिपीट किए तो तीस नंबर कट गए कि नहीं कट गए? तो सौ में से तुम सत्तर पे आ गए। अगर सौ में सौ पेपर लिख के आए तो सीधे तुम सत्तर पे आ गए। अब हो सकता है कि तुम कोई कोई पूरा सवाल गलत कर दिए तो पूरा नंबर ही कट जाएगा, तो सौ में से साठ, पैंसठ, बासठ, तिरसठ, पचपन, छप्पन, यही नहीं आओगे भाई। तो कैसे टीचर को गाली दोगे कि गलत चेक किया? कैसे तुम स्कूल वालों को ब्लेम करोगे कि कॉपी चेंज कर दिया? हाँ, एग्जाम सेंटर पर कैसे कहोगे? पहले अपनी कॉपी दिखा दिखा के पांच लोगों से चेक करवाओ। देखो एक बात बताऊं, जिस भी ट्यूशन टीचर से तुम पढ़ते हो अपनी कॉपी उनसे मत चेक कराओ, पहली बात। दूसरे अध्यापक से चेक कराओ जो मैथ पढ़ाते हो, उनसे कहना कि सर इस, इसमें आप गलती ढूंढ के निकाल दीजिए, जितनी गलती ढूंढेंगे सर पर गलती आपको बीस रुपये मिलेंगे। तो देखना कितनी गलती वो निकाल देंगे, ठीक है, आराम से निकाल देंगे भाई। आजकल किसी के पास फ्री टाइम नहीं है तुम्हारी कॉपी चेक करने का। दूसरे टीचर से चेक कराना, ठीक है, तो वो गलती निकालेंगे, बताएंगे पर मिस्टेक बीस रुपये चार्ज दो भी, देखो तुम्हारी कॉपी में कितनी गलती है। तुम स्कूल में टेस्ट देते हो कि कोचिंग सेंटर में टेस्ट देते हो, टेस्ट वाली कॉपी लाओ, मुझे व्हाट्सअप करो, मैं चेक करूँगा, मैं बिना फीस के चेक करूँगा। लेकिन अगर बगल में टीचर्स हो जो पढ़ाते हो उनसे चेक कराना, भैया भाभी बहनी से मत कराना। जो प्रोफेशनल नहीं है उनको क्या ज्ञान है, क्योंकि उनको जैसे पढ़ाया किसी ने वैसे चेक कर देगा। लेकिन जो बोर्ड एग्जाम के वहाँ पे चेक करके आते हैं उनसे चेक करा लेना कि सर जी ज़रा देखिएगा, इस पर आप नंबर काटिए और नंबर दीजिएगा, जितना काटेंगे उसका आपको बीस रुपये चार्ज मिलेगा। अभी देखिए, अभी देखिए आप जो जिस टेस्ट में आप सौ में से अस्सी पाए थे ना, उसी टेस्ट में आप सौ में से सीधे चालीस पे आ जाओगे, इस बात की गारंटी मैं लेता हूँ। तो ऑनलाइन वालों का तो छोड़ो, जब से ऑनलाइन आया है तब से कॉपियों का मूल्यांकन कहाँ कोई करता है। क्या किसी ऑनलाइन टीचर ने आपकी कॉपी देखा, चेक किया, आपकी गलती आपको बताया? आप उनके एप्लीकेशन में जाते हो, टेस्ट देते हो, ऑटोमेटिक नंबर मिल जाता है, किस पे नंबर मिला है और क्यों नंबर नहीं मिला है, हैं? तो ये सारी चीज़ें आपको प्रॉब्लम में डालेंगी, ठीक है ना। तो प्रॉब्लम से बचना है तो ज़रूर एक बार मेरी बात पर विश्वास कीजिएगा। तो मैं तो पढ़ाने के लिए इस वीडियो में आया हूँ, लेकिन ये सब बातें क्यों बोलने लगा? क्योंकि यार मेरे मन में आ रही बात कि मैं हर रोज़ मेरी वीडियो हर लोग दो चार पाँच हज़ार बच्चे देखते हैं। अगर मेरी बात मान करके दो चार हज़ार की जगह दो चार बच्चे ही अगर अपनी कॉपियों का मूल्यांकन करवाना शुरू कर दें किसी भी टीचर से, तो हो सकता है कि वे सौ में से पचास नंबर पाने की बजाय सौ में से अस्सी पचासी नंबर पा जाएं, या सौ में से अगर वो अस्सी पाते तो हो सकता है कि अंठानवे बानवे तिरानवे पा जाएं। ऐसी संभावनाएं बनती हैं। तो मेरा विचार आप लोगों को ये ठीक लग रहा है कि गलत लग रहा है कि आप लोग अपनी राय comment में लिख देना। पढ़ाने के लिए तो मैं आया हूँ, पढ़ाऊँगा, रोज़ पढ़ाऊँगा, लेकिन रोज़ ये बातें नहीं बताऊँगा, क्योंकि रोज़ बताऊँगा तो आप ही कहोगे यार हर बात हर रोज़ एक ही बात कहता है। ठीक है, तो आज अगर कह रहा हूँ तो कह लेने दो, सुन लो, नहीं सुनना है तो कान बंद कर लो थोड़ी समय, ठीक है, वीडियो भगा के आगे चले जाओ। लेकिन यार मेरी बात मान के तुम अगर अपनी कॉपियों में सुधार करवाओ या कमी खोजवाओ तो बहुत कमी निकलेगी। तो सारी कमियों को अगर दूर करवा दो, मैं कहता हूँ सौ परसेंट कमी तो दूर होगी नहीं, पंचानवे परसेंट कमी दूर होगी। तुम अगर उन कमियों की वजह से सत्तर नंबर पाते, कमियों को दूर करके तुम सत्तर के बजाय संतानवे नंबर पा जाओ, तो क्या तुम्हारी भलाई के लिए ये बात मैं बोल रहा हूँ कि तुम्हारी बुराई के लिए बोल रहा हूँ? फ़ायदे की बात बोल रहा हूँ ना। ऐसी बातें कभी यूट्यूब पर आपने किसी से सुना है? नहीं सुना है, क्योंकि उनको सिर्फ बिजनेस करना भाई, आपसे पैसे लेके किनारे होना है। वो आपसे फ़ोन पे बात भी नहीं करते हैं। हम वीडियो कॉल बच्चों को पढ़ाते हैं, फ़ोन पे बात करने की बजाय छोड़ो, जैसे ऑफलाइन कोचिंग में, ऑफलाइन कोचिंग में आप क्या करते हो, टीचर से बात करते हो ना, डांट सुनते हो ना, बेइज्जत होते हो ना। हम भी ऐसे ही वीडियो कॉल पढ़ाएंगे आपको। आप हम हम पढ़ाएंगे जैसे हम बोल रहे हैं ऐसे आप कहोगे हाँ सर जी, नहीं सर जी, सॉरी सर, दोबारा नहीं होगा सर, ऐसे बोल पाओगे। comment वाला लाइव क्लास नहीं है हमारा, फेस टू फेस वाला क्लास है, ठीक है। ऐसे बच्चों के साथ आप भी पढ़ोगे तो फिर इसी बोर्ड पर मैं जब पढ़ाऊंगा तो आपकी कॉपी भी चेक करूंगा, सवाल भी चेक करूंगा, तो बताऊंगा बेटा तू यहाँ गया, तू यहाँ गया भाई। मेरे पास जैसे ही जब कोई नया बच्चा आता है तो कहता सर हमारा बहुत बढ़िया से ये वाला चैप्टर तैयार है, वो वाला तैयार है, मुझे सिर्फ वो चैप्टर पढ़ना है। हमने कहा ठीक है, जो तैयार है उसका एक सवाल दे रहा हूँ, लगा के मुझे भेजो, मैं दिखाता हूँ। तो लगा के भेजता पता चलता है आंसर तो लाया है लेकिन गलत तरीके से लाया है। क्या कहते हैं, धन कमाना, चोरी करके कमाना क्या है, गलत है। रोज़ रोज़ की चोरी कहीं ना कहीं पकड़ी ही जाएगी, तो उसका सज़ा आपको भुगतना है। पाप करके अगर पैसे कमा रहे हो तो उस पाप का तुम्हें पश्चाताप करना ही करना है, चाहे दुख में पड़ के, चाहे किसी विपत्ति में पड़ के।
तो बेटा बात मानो मेरी, अच्छे अध्यापकों की तलाश करो, अपनी कॉपियों का मूल्यांकन सिर्फ उनसे कराओ जिनसे तुम पढ़ते नहीं हो, और जिनसे पढ़ते नहीं हो तो तुम्हारी कॉपी क्यों चेक करें? पर मिस्टेक बीस रुपये आप उनको चार्ज दो। आप जिनको चार्ज देते हो वो आपकी गलतियां आपकी कॉपी में छोड़ दे रहे हैं, तो आप अपनी गलतियों को उनसे कैसे निकलवाएंगे? तो वो निकालेंगे नहीं। नाइन्टी परसेंट उम्मीद है कि उनसे आप कहोगे तो कहेंगे सब सही यार, कहाँ गलत है, क्योंकि एक बार वो खुद चेक कर लिए तो फिर अपनी चेक किए हुए को कैसे वो गलत साबित करेंगे। आप दूसरे दिखाओ, नहीं कोई देखता है तो हमारे वीडियो कॉल कोर्स में जुड़ो, हम दस रुपये चार्ज लेंगे, ठीक है, पर क्वेश्चन बीस रुपये नहीं लेंगे, दस रुपये लेंगे। पाँच दिन आपको पढ़ाएंगे, पाँच दिन में आपकी, आपको वो चीज़ रियलाइज होगा कि ज़िंदगी में कहोगे यार हम काश पहले आप मिल जाते हैं। तो अभी भी वक्त है यार, चार महीने का टाइम है, नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, फरवरी के लास्ट में मार्च के फर्स्ट वीक में मैथ का पेपर होगा। चार महीने अगर मेरे सं-, संरक्षण में रहो, मेरे शरण में आओ, मेरे आश्रम में आओ, मेरे चैनल में आओ, मेरे क्लास में आओ, तो तुम्हें उसका फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। लोग दो सौ रुपये में पाँचों विषय का कोर्स दे रहे हैं यूट्यूब पर, पाँचों विषय का दे रहे हैं। हम तो दो सौ रुपये में एक महीना ही नहीं पढ़ाते हैं, हमारा तीन सौ रुपये महीने का फीस है। क्यों है? क्योंकि हम दे रहे हैं बच्चों को क्वालिटी, और हमसे बच्चे पढ़ रहे हैं तो छोड़ भी नहीं रहे हैं। ऐसा नहीं कि भाई यार तेरा महंगा है तुझे छोड़ के मैं उधर चलता हूँ। जो आ गया वो पाँच पाँच महीने का इकट्ठा जमा किया हमारे पास, ठीक है। तो सच्चाई सच्चाई है। जो बच्चे हमारे साथ वीडियो कॉल पे पहले से जुड़े हैं, अगर वो इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि यार comment में तुम लिखो कि हाँ ये सच है कि नहीं सच है, हाँ आपने वो चीज़ मेरे साथ जुड़कर पाया कि नहीं पाया, आपके अंदर जो दिक्कतें थी उन दिक्कतों को दूर हो किया जा रहा नहीं किया जा रहा। अभी बहुत सारा प्लान्स है मेरे पास, बहुत सारा आ, मन है मेरा, बहुत सारा मेरा प्रयास होने वाला है। जो बच्चे जुड़े हैं उनके साथ मैं बेस्ट करूं। जो आज कुछ नहीं जानते हैं ना, आज वो बहुत कुछ जान गए हैं। जो बच्चे अपने आप को गणित में फेल मानते थे ना, वो अपने आप को गणित में अच्छे नंबर पाने की उम्मीद करके बैठे हैं। भगवान उनकी उम्मीद पूरी भी करेगा। वो मेहनत कर रहे हैं, हम मेहनत कर रहे हैं, दोनों लोग की मेहनत रंग लाएगी। आप आ जाओ, मैं आपको ज़बरदस्ती नहीं बुला रहा हूँ। अगर आपको मेरी बातों में विश्वास थोड़ा सा है तो सिर्फ दस रुपये खर्च करके आ जाओ। फ़ोन नंबर चल रहा है डिस्क्रिप्शन में, एप्लीकेशन का लिंक है, डाउनलोड कर लो, ठीक है। तो तुम्हारी भलाई के लिए मैंने कितना देर समय दे दिया यार, सोलह मिनट मैंने बोल दिया। अरे बाप रे बाप, मुझे तो सेवन पॉइंट सेवन पढ़ाना था, देख रहा हूँ कितने मिनट हो गया। अरे यार सोलह मिनट तुम्हारा टाइम ख़राब किया। अगर तुमको सोलह मिनट का टाइम लगा कि मैंने तुम्हारा बर्बाद किया, आई एम सॉरी, मुझे माफ़ कर देना। और अगर ये लगा कि यार मैं यूट्यूब पर हर रोज़ डेढ़ घंटा दो घंटा देता हूँ, लेकिन किसी ने नहीं बताया, आज ये सोलह मिनट के अंदर जो चीज़ें मैंने बताया है वो आपके लिए बहुत ही बेस्ट है। चलिए बातें तो बहुत हो गई, शुरू करते हैं सेवन पॉइंट सेवन का सिलसिला।
इस एक्सरसाइज का ये पहला सवाल है और ये सवाल इस सूत्र पे लगेगा। अब ये सोचो कि कैसे हम जान गए कि इसी सूत्र पे लगेगा। जब तुम जान जाओगे कि ये सवाल इस सूत्र पर लगेगा तब ना कहा जाएगा कि हाँ तुमको किसी ने ठीक से पढ़ाया, तुमको ठीक से समझ में आया। छात्र को सवाल देख करके ये न जान, ये जानकारी न हो कि उस पर कौन सा सूत्र इस्तेमाल होगा, तो वो छात्र समझो अच्छे गुरु के संपर्क में नहीं है। अब इसे देख करके कैसे जानेंगे कि इस पे कौन सा फार्मूला लगेगा, क्योंकि समाकलन में चौंतीस पैंतीस गो सूत्र है, तो पैंतीसों में से कौन सा लगेगा। अगर ये तुम जान जाओ तो समझो कि तुम बहुत अच्छे हो, और वही मैं सिखाऊंगा इस पूरे के पूरे एक्सरसाइज में। क्लियर? चलिए, पहली बात, इस सवाल में देखो करड़ी है तो इस सूत्र में भी करड़ी होना चाहिए। सवाल में अंदर माइनस में एक्स स्क्वायर है तो सूत्र में भी माइनस में एक्स स्क्वायर होना चाहिए। दो चीज़ तो मैच कर गया भाई, तो पहले पर स्क्वायर नहीं है, यहाँ पहले भी स्क्वायर है। तो एक काम करो, इसको आप चार को दो का स्क्वायर बना दो, ठीक है। समाकलन करना है तो सिंबल लगा ही दिया जाएगा समाकलन का। अब देखो हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट इससे ये मैच कर गया। ध्यान दो, यहाँ पे करड़ी है तो यहाँ भी करड़ी है, है ना। यहाँ पे स्क्वायर लगा इस पे तो इस पे भी स्क्वायर लगा है। यहाँ पे माइनस है तो यहाँ भी माइनस है। यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर है। तो ये जो चारों चीज़ें हैं इसमें चारों चीज़ें मौजूद हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि भैया इसका यही सेट है, इसका यही मैचिंग है। कैसे आप मोबाइल कवर खरीदते हो तो कौन सा कवर आपके मोबाइल में लगेगा, तो उसका क्या करते हो आप, वो सबसे पहले उसका ये सब पीछे का कैमरा का कितना कैमरा है वो काउंट कर लेते हो। अच्छा तीन कैमरा, दो बड़ा एक छोटा, अच्छा इधर तीन बटन है, अच्छा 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 ठीक है ठीक है, ऊपर ये अच्छा three point five M M jack, तो जिसमें ये चीज़ होगा जिस कवर में वो मेरा मोबाइल में सेट होगा, है ना। तो ठीक यार, ऐसे ही क्वेश्चन को देखते हैं और आपके सारे सूत्र एक लिस्ट में, सारे सूत्र समाकलन के सारे सूत्र एक लिस्ट में आपके सामने होने चाहिए, आपकी दीवार में, आपके पेज में। उन सारे सूत्रों में से आप ढूंढेंगे कि कौन सा सूत्र एकदम से इस तरीके से है, तो आप पाएंगे कि सिर्फ सिर्फ यही सूत्र है। सभी सूत्रों में सिर्फ यही सूत्र ऐसा है जो इसके से मैच कर रहा है। तो ये रहा सूत्र जानने का तरीका। लेकिन आप इतने आलसी हैं, सारे सूत्रों को एक जगह लिखे नहीं होंगे, नहीं लिखे ना। तो एक काम करो, अब एक काम करो, मेरी बात मान लो, आप गूगल में सर्च कर देना। क्या सर्च करोगे? ऐसे समाकलन के चौंतीस सूत्र, S U T R A, ठीक है, समाकलन के चौंतीस सूत्र।
लिख के सर्च कर देना। जो भी वेबसाइट आएगी ऊपर P D F Mandi dot com करके कोई आएगी वेबसाइट, उस पर आप जा कर के डाउनलोड कर लेना, ठीक है। सारे सूत्र मेरे द्वारा लिखे गए वहाँ, लिख लेना, ले डाउनलोड कर लेना। इतना हो गया। आ जाओ अब सूत्र पे सवाल कैसे हल करते हैं देखिए, प्यार से देखिए, क्योंकि जब तक आपको प्यार नहीं रहेगा, आपका मन नहीं रहेगा, खुशी नहीं होगी जब तक आपको, तब तक सवाल आएगा ही नहीं। बराबर के ठीक नीचे बराबर चिन्ह है और इसको छोड़ के अब ये लिखना है। तो सूत्र लगाना कैसे, बहुत आसान है मेरे भाई, बहुत आसान है। सूत्र इस्तेमाल करना सीखो, ध्यान दो। इसमें और इसमें कितना फर्क है, सिर्फ एक चीज का, क्या यहाँ एक ही जगह पर क्या लिखा है, दो, ठीक है, ठीक है, एक ही जगह पर क्या लिखा है, दो लिखा है, ठीक है। तो आप जान गए कि जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ दो लिख देंगे, हमारा काम हो जाएगा। जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ दो लिख दीजिए, हमारा काम हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए, एक जगह पे, दो जगह पे, तीन जगह पे, तीन जगह पे ए है, उन तीनों एक ही जगह पर केवल दो लिखना, बाकी सब कुछ उतार दीजिए, ये पूरी लाइन उतार दीजिए, बस एगो चीज मत करिएगा, ए नहीं लिखिएगा, एक ही जगह पर दो लिखिएगा बस। चलिए वही करते हैं। <clears throat> क्या है, एक बटा दो कोष्टक यक्स करड़ी, क्या लिखना, ए, ए की जगह पे दो, बस। फिर आगे लिखते जाओ, फिर क्या आ गया, प्लस के बाद ए, तो फिर ए की जगह पर लिख दो दो, दो का स्क्वायर, फिर आगे लिखते जाओ साइन इनवर्स यक्स बटे, बटे के नीचे ए, फिर वहाँ पे लिख दो दो, बस लास्ट में सी बराबर एक बटा दो यक्स, दो का स्क्वायर चार, फिर यहाँ दो का स्क्वायर चार, यक्स बाई दो प्लस सी, लो खत्म, आंसर आ गया। और ये सवाल जो मैंने बताया दो नंबर में एग्जाम में आएगा, दो नंबर में। तो तुम कितने भाग्यशाली हो कि तुमको इतने आसान तरीके से मैंने बताया। यूट्यूब पर खोजिएगा, नहीं मिलेंगे आपको इतना तसल्ली से ज्ञान देने वाले। और मेरा ज्ञान अगर किसी को बुरा लग रहा हो तो भाई क्षमा चाहते हैं, ठीक है। और ज्ञान अच्छा लग रहा हो तो भाई अभी के अभी डिसीजन ले लो, अमल कर लो। फ़ोन नंबर चल रहा डिस्क्रिप्शन में, एप्लीकेशन का लिंक है, जाओ, डिस्काउंट वगैरह चाहिएगा तो फ़ोन कर लेना, बस दे दिया जाएगा, ठीक है। बट अच्छे लोगों के साथ जुड़ोगे हमेशा अच्छी चीज़ें सीखोगे, नहीं तो फिर पछताने के सिवा कुछ नहीं आपको हासिल होगा, ठीक है। चलिए।
परेशानियां ज़िंदगी में आती रहेंगी, हर रोज़ एक नई परेशानी आएगी, हर रोज़ उसको आप झेलेंगे, कभी खुशी से कभी गम से, लेकिन आप झेलेंगे ज़रूर। तो ये सवाल भी एक परेशानी है, आपको नहीं आ रहा, आप मुझे झेलिए, मैं आपको समझाऊंगा, उसके बाद आपको आ जाएगा। तो प्रॉब्लम प्रॉब्लम नहीं रह जाएगी, प्रॉब्लम का SOLUTION भी हो जाएगा जो एम SOLUTION पर आपको मिलेगा। ठीक है, ये सवाल है दूसरा। अब इसको कैसे करना है भाई, पूरी बात मैं समझाता हूँ। यक्स स्क्वायर के बगल में जो भी रहेगा उसे ही कॉमन लेना होता है, याद रखना। यक्स स्क्वायर के बगल में जो भी रहेगा उसे कॉमन लेंगे। तो कॉमन कैसे लेंगे, चार यहाँ से कॉमन होगा तो एक में से चार तो कॉमन हो नहीं पाएगा, तो जिसमें से कॉमन नहीं होगा उसके नीचे बटे के नीचे चार लगा देंगे। ठीक है, वन में कॉमन नहीं होगा तो वन के नीचे बटे में चार लगा देंगे, माइनस यहाँ से कॉमन हो गया तो एक्स स्क्वायर केवल बचेगा। ठीक है, एक बार फिर से समझिए, वन पे नहीं है तो वन के नीचे चार लगा दो, इसमें चार है तो चार कॉमन ले लो, तो क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर बचेगा। जो कॉमन लिया जाता है वो कोष्टक के बाहर लिखा जाता है, आपको मालूम है। डी एक्स को यहाँ लिखेंगे, चार करड़ी से बाहर आएगा दो बन जाएगा, करड़ी के अंदर एक बटे चार को क्या लिखेंगे, एक बटे दो का स्क्वायर माइनस यक्स का स्क्वायर डी एक्स, एक बटे दो का स्क्वायर माइनस यक्स का स्क्वायर डी एक्स। और फिर इसी सूत्र पर ये आ गया, ध्यान दीजिए इसी सूत्र पे आ गया। जब आपके पास सारे सूत्रों की लिस्ट होगी, आप डाउनलोड करेंगे तभी आपको समझ में आएगा, नहीं करेंगे तो आप पछताने के सिवा और कुछ हासिल नहीं करेंगे। ठीक है, आइए अब यहाँ इसमें और इसमें क्या चीज़ का फ़र्क है, केवल एक चीज़, इसमें ए है और इसमें इसकी जगह क्या एक बटे दो है, तो यानी जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ एक बटे दो लिख दीजिए, काम आपका ख़त्म। ठीक है, तो चलिए ये वाला दो पहले से है, अब सूत्र लगाते हैं, एक बटा दो यक्स करड़ी में क्या लिखा है ए स्क्वायर, तो ए की जगह एक बटा दो लिखेंगे, एक बटा दो का square minus x square plus फिर क्या ए स्क्वायर, तो वहाँ भी एक बटा दो का स्क्वायर। ठीक है, फिर क्या साइन इनवर्स, देखो देखो मैं यही लिख रहा हूँ, देख के साइन इनवर्स यक्स बटा ए, तो यक्स ऊपर बटे के नीचे ए, ए का मान एक बटे दो है। ठीक है, अब आप इसी लाइन को बस एक बार और कैलकुलेट कर दीजिए। यहाँ दो से दो क्या होगा, कट जाएगा, वन बचेगा, वन का कोई मतलब है नहीं। यक्स रूट में इसको लिखेंगे एक बटे चार माइनस यक्स स्क्वायर, ये भी हो जाएगा एक बटे चार साइन इनवर्स, ये दो चला जाएगा पलट के ऊपर, तो हो जाएगा टू यक्स, बटे के नीचे एक लिखते नहीं छोड़ देंगे, बस काम खत्म।
प्यार हो जाएगा आपको, अपने विषय से प्यार हो जाए, यही आपकी कामयाबी का प्रतीक है। ठीक है, मज़ा तो आ ही रहा होगा। अब मैं आपको इसका अगला क्वेश्चन बताता हूँ मेरे भाई, ईमानदारी से देखना, कहीं जाना नहीं है, कहीं भागना नहीं है, कहीं दौड़ना नहीं है, ठीक है। चलो, X square plus four x plus six, बहुत निमन क्वेश्चन है तीसरा, इसमें कमाल की चीज़ मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। देखो ऐसे है, जब दो से अधिक पद रहे, तीन पद रहे, तो ज़रूर आप क्या करिए, ऐसा कुछ बनाइए कि देखो मैं एक बात बताऊं, हमको कैसे पता चलेगा कि कैसा इसको बनाना है। सिंपल सी बात है कि इसमें करड़ी लगा है तो करड़ी वाला दो तीन गो सूत्र होता है, एक सूत्र ये होता है, एक सूत्र ये होता है, एक सूत्र ये होता है, यही तीन सूत्र है जिस पे करड़ी लगी हुई हो, ठीक है। तो आप samakalan के पैंतीस चौंतीस सूत्र अगर आप लिखे होंगे तो उसमें से केवल तीन सूत्र ऐसा मिलेगा जिसमें करड़ी लगी होगी, ठीक है। तो या तो ये, या तो ये, या तो ये लगेगा। अब देख लीजिए इसमें कहीं पर माइनस चिन्ह नहीं है, तो इसका मतलब हुआ कि ये दोनों माइनस वाले नहीं लगेंगे, इसमें सारा प्लस चिन्ह है तो यानी ये प्लस वाला लगेगा, साफ साफ बात है। अब पता चल गया कि यही सूत्र लगना है, तो जब ये लगना है तो भाई इसके जैसा पहले इसको बनाइए। तो अब हमको जानकारी हो गई कि हम इसके जैसा इसको बनाएंगे। तो बनाएंगे कैसे, अपने ज्ञान के आधार पर। देखिए कैसे बनता है, X square plus four x six को दो टुकड़ा में तोड़ दीजिए। अरे छः रुपया है तो छः रुपया, चार रुपया यहाँ, दो रुपया यहाँ, ये दोनों मिला के तो छः बनेगा ना, चार और दो तो मिला के छः होता है ना, तो छः को दो टुकड़ा में तोड़ देंगे तो क्या कोई गलत हो जाएगा? नहीं होगा, ठीक है। अच्छा अब आइए आगे, करड़ी को बढ़ा देंगे वहाँ तक जहाँ तक लिखे हैं, ठीक है। आइए आगे ध्यान दीजिए, यहाँ से यहाँ तक अगर आप गौर से देखिए तो जो मैंने घेरा है चार कोना के बॉक्स में, ये क्या है? ये है एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर है, और ये लास्ट में टू है, इसको बना देंगे करड़ी में दो का होल स्क्वायर, ऐसे, ठीक है, समझ गए? अरे भाई यहाँ से देखिए ना, आपको फिर से बताता हूँ, सफ़ेद बॉर्डर में तो जो बंद है वो एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर है, लास्ट में दो है तो दो को कड़ी में दो का स्क्वायर लिख सकते हैं आप, ठीक है ना। अच्छा अब क्या करेंगे, लास्ट में लिखेंगे डी एक्स, बस। अब आप इस तरह का कोई सूत्र है क्या samakalan में? हाँ भाई है, यो कौन सा है? यही वाला, जे वाला, यही सूत्र है ना। क्या होता है इसका सूत्र, जरा एक बार मैं देख लूँ।
आ, बस यक्स करड़ी में सेम चीज़, a square log x plus वही चीज़, ठीक है। इसका सूत्र है एक बटे दो यक्स करड़ी में सेम चीज़ प्लस फिर क्या है ए स्क्वायर लाग। मैं फार्मूला बड़े बाकायदे लिखता हूँ, किसी को बुरा लगे तो मुझे क्षमा करेगा। हम्म फार्मूला मैं बड़े बाकायदे लिखता हूँ बेटा। A square log x plus वही चीज़, लाग एक्स प्लस रूट में वही चीज़, बस। हमारा जो लॉन्ग वीडियो है बारह घंटे का समाकलन वाला है, उसमें भी मैंने ये चैप्टर करवाया है। संजोग है कि आप उसको नहीं देखे होंगे तो इसको देख लीजिए, ठीक है। अगर उसको देखें फिर भी देख लीजिए, दोहरा लीजिए। तो सूत्र बेटा यही है। क्या चीज़ का फ़र्क है? देखो यक्स की जगह पर कौन आ गया, यक्स प्लस टू आ गया। तो इस सूत्र में जहाँ जहाँ यक्स है वहाँ वहाँ यक्स प्लस टू लिखना है, क्लियर। और ए की जगह कौन आ गया, ए की जगह देखिए करड़ी में दो आ गया। तो यानी इस सूत्र में जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ क्या लिखना है, करड़ी में दो, बस। प्यार की भाषा अगर आप समझ रहे हैं तो बड़ी अच्छी बात है। तो फिर आते हैं अपने फार्मूले पे, लिखना क्या, एक बटा दो, क्या लिखना है, एक बटा दो, फिर कोष्टक, फिर यक्स, यक्स का मतलब यही यक्स प्लस टू, फिर करड़ी में सेम चीज़ उतार देना है, वहाँ देखिए फिर क्या है, ए स्क्वायर मतलब करड़ी में दो का स्क्वायर, फिर लाग है यक्स प्लस यानी इतना प्लस, करड़ी में सेम चीज़ उतार देंगे, यही चीज़ पूरा उतार देंगे ऐसे आप, ऐसे, ठीक है, ठीक है ना। फिर क्या हुआ, एक बटे दो, ये जैसे है वैसे रहेगा, और ये जो करड़ी में आया ना ये वापस क्वेश्चन ही बन जाता है, ये वाला बन जाता है, ठीक है। कैसे पता चला वो बन जाता है, क्योंकि इसी को तो तोड़ के मैंने इतना बड़ा किया, फिर इसको तोड़ के मैंने ऐसे बनाया था। ऐसी चीज़ को वापस ले जाएंगे तो यही नहीं जाएगा, इसको वापस अगर वापस ले जाएं तो यही बनेगा, यानी ये चीज़ ये है क्वेश्चन है। करड़ी में दो का स्क्वायर दो होता है, बस काम खत्म, आंसर आपके हाथ में। तो जिन बच्चों ने मेरे से सीखा है, जिन बच्चों को समझ में आ रहा है, वे बच्चे ज़रूर एक बार comment में लिख दें कि सर बहुत बढ़िया से समझ में आ गया। और जिनको नहीं आ रहा समझ में, उनको मैं कहूँगा या तो मेरा पेड कोर्स ज्वाइन कर लो, या तो किसी को होम ट्यूशन के लिए अपने किसी अगल बगल के टीचर को अपने घर पे बुला के आप अपनी व्यक्तिगत समस्या को, यानी व्यक्तिगत सवाल जो नहीं आ रहा उसको समझ लीजिए। किसी का बैच लेने से नहीं आएगा आपको।
मेरा अगर नहीं आया तो समझो तुम किसी बैच में जाओगे, पैसे फूकोगे, कोई फ़ायदा नहीं। होम ट्यूटर लगाओ या तो फिर हमारे पास आओ, वीडियो कॉल पर हम भी पढ़ाएंगे, तो समझो वो होम ट्यूशन ही हुआ, ठीक है। तो जो आपकी इच्छा, जो आपकी व्यवस्था, आप वैसा करो, ठीक है ना। अगला सवाल करवाते हैं। तो आ जाओ भाई, चौथा सवाल भी आप ही का इंतज़ार कर ही रहा है। चौथा सवाल x square plus four x plus one है। क्या है? X square plus four x plus one है, ठीक है। चलो भाई, हमको मालूम है, क्या मालूम है हमको? हमको मालूम है भैया, देखिए वन नहीं लिखा हूँ, हमको मालूम है कि हमें करड़ी वाला किसी न किसी सूत्र में बनाना है, या तो इसमें, या तो इसमें, या तो इसमें, ठीक है। मतलब क्या होल स्क्वायर वाला सिस्टम बनाना है। देखिए कैसे बनता है, स्मार्ट तरीका यूज करिएगा। ऐसे लास्ट वाले वन को आप ऐसे लिख दो, फोर माइनस थ्री, ठीक है। चार में से तीन घटाओगे तो एक आएगा ना। ऐसा लिखने से फ़ायदा क्या होगा, सोच सकते हैं आप कि ऐसा लिखने से क्या फ़ायदा होगा। तो ऐसा लिखने से ये फ़ायदा होगा, देखो यहाँ से यहाँ तक क्या बन जाएगा, बन जाएगा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर। लास्ट में तीन है तो इसको लिख देंगे कड़ी में तीन का होल स्क्वायर। अब ये किसी सूत्र पे आ गया, गेस करो कौन सा सूत्र बना ये, मैं तो जान गया हूँ, ये वाला सूत्र बना है, ठीक है। क्या होता है इसका सूत्र, एक बटे दो यक्स रूट में सेम चीज minus a square log x plus root में सेम चीज, ठीक है। एक बार मैं फार्मूला रिपीट दोहरा लेता हूँ, ए हाँ यही सूत्र है, ठीक है, यही सूत्र है। तो भाई तुम्हें तुम्हारे परीक्षा की कसम, तुम इस वीडियो को कंप्लीट देखना, दो बार देख लेना, अगर ना समझ में आए तो दो बार। अब देखो ये और ये एक जैसा है, ये क्या है, ये एक्स स्क्वायर की जगह है, कड़ी तीन को ए स्क्वायर की जगह लिखना है, तो जहाँ जहाँ एक्स वहाँ वहाँ लिखना है एक्स प्लस टू, और जहाँ जहाँ ए वहाँ वहाँ लिखना है करड़ी में तीन। बस आ जाओ, एक बट्टे दो बड़ा कोष्टक क्या लिख दिया एक्स, तो उसकी जगह पर क्या एक्स प्लस टू, फिर करड़ी में क्या सेम चीज, जो चीज़ यहाँ वही चीज़ करड़ी में, तो यानी ये पूरी की पूरी करड़ी उतार देंगे ऐसे।
ठीक है। फिर क्या रहेगा देखो, माइनस में ए स्क्वायर, माइनस में करड़ी में तीन का स्क्वायर, फिर क्या रहेगा log x plus, x plus लिखा ना, तो यक्स का मतलब यक्स प्लस टू, फिर प्लस करड़ी में कितना, वही चीज़ सेम चीज़ है, यानी ये पूरा पूरा करड़ी में लिख देंगे, ठीक है। जिसको नहीं समझ में आ रहा हमारी वीडियो कॉल बैच में आ जाएगा, पूछ पूछ के पढ़ लेगा, समझ लेगा, ठीक है। चलो एक बटे दो एक्स प्लस टू आ गया यहाँ पे। अब इसको सॉल्व करेंगे तो घूम के क्वेश्चन आ जाएगा यही, ऐसा इसमें सिस्टम है कि इसको क्वेश्चन ही लिख देना है। कड़ी में तीन का स्क्वायर तीन होता है, लाग एक्स प्लस टू, और ये घूम के क्या आता है, क्वेश्चन ही आता है बेटा, ठीक है। तो क्वेश्चन ही लिख दीजिए, बस लास्ट में सी ले लीजिए, कहीं कोई परेशानी है ही नहीं। एक दो तीन चार, चार लाइन का सवाल है, दो नंबर से ज़्यादा नहीं मिलेगा, लेकिन इसी सवाल को गलत करेंगे नब्बे परसेंट छात्र है जो बढ़िया बढ़िया बड़े बड़े कोचिंग में अठारह अठारह हज़ार रुपया फीस देकर पढ़े हैं साल भर में, उनको भी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि जहाँ जिस कोचिंग में फ़ीस आपकी अठारह हज़ार लगी है, उस कोचिंग वाला भी आपकी कॉपी का एक एक लाइन पढ़ के आपको उंगली से गलती नहीं दिखाता है। अगर कोई दिखाता तो मैं दिखाता हूँ, देखना तो पाँच दिन वाला क्लास ले लो, दस रुपये वाला। तुम दस रुपये का चाट चाउमीन बर्गर समोसा मोमो टिकिया, इससे दस रुपये से ज़्यादा का ही खाते हो डेली, लेकिन आ जाना एक बार दस रुपये में पाँच दिन तुमको पाँच घंटा सेवा करूँगा, देखना कितना आनंद आएगा तुम्हें, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। चलो पांचवा सवाल देखो, जानबूझ करके घुमा दिया है आपको फंसाने के लिए। उसने क्या किया, और हर साल परीक्षा में एक से दो सवाल ऐसे आते हैं जानबूझ करके, जैसे मान लो ऐसे लिखा रहेगा, ठीक है, ऐसे लिखा रहेगा, तो इसी चीज़ को ऐसे लिख देगा, यक्स को यहाँ और तीन को यहाँ कर देगा, ऐसे ऐसे उल्टा कर देगा। कभी कभी इसको माइनस कॉमन ले लेगा, इसमें से ऐसे करेगा, ऐसे कर देगा, कहेगा इसको हल करो। नीचे वाला और बीच वाला ऊपर वाला सब एक ही चीज़ है, आपके सामने चकमा दिया गया आपको, ठीक है। तो चकमा देने वाला सवाल है ये। करेंगे कैसे, प्यार से देखिए, इसमें से क्या करेंगे, ध्यान से सुनिएगा हमारी बात। आप माइनस कॉमन ले लीजिए, ठीक है, तीनों में माइनस कॉमन ले लीजिए आप, तो ये हो जाएगा प्लस एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा प्लस फोर एक्स, ये हो जाएगा माइनस वन। जो जिस चिन्ह में है उसका चिन्ह केवल बदल दीजिए। ये प्लस वन था, देखो माइनस वन हो गया, माइनस फोर था plus four x, minus x square था प्लस एक्स स्क्वायर। कॉमन लेने से माइनस चिन्ह ऐसा बनता है। अब क्या करिए, ध्यान से सुनिए, ध्यान से आप सुनिए। A square plus two into A into B, ये भी देखो चार एक्स है, लेकिन two A B plus B square minus B square, जोड़ा घटाया फिर लास्ट में माइनस वन। कुछ बच्चों को समझ में नहीं आया होगा ये, लेकिन मैं समझा दूंगा, ध्यान दो। जितना यहाँ लिखा उतना ही यहाँ लिखा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। देखो देखो ध्यान दो, ये plus two square minus two square अगर छोड़ दिया जाए, हम्म, ये तो समझो plus one minus one zero होता है ना, plus two minus two zero होता है ना। अगर इसको मैं छोड़ दूँ, जो इसको वाइट कर दिया, तो ये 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 तीनों तो ऊपर है, एक्स स्क्वायर ऊपर है, दो दूना चार एक्स ऊपर है, माइनस वन ऊपर है। सफ़ेद रंग के नीचे क्या लिखा हूँ, जुगाड़ बनाया हूँ, उसी जुगाड़ से सवाल हल होगा, उसी जुगाड़ से भारतीय लोग अपना अपना काम चलाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर प्लस टू का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर यानी जोड़ना घटाया। क्यों किया ऐसा? क्योंकि सूत्र बनाना चाहता हूँ। यहाँ से यहाँ तक जितना मैंने घेर दिया है क्या बनेगा, A square plus two A B plus B square, यानी ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा। ठीक है, चलो ध्यान से देखो क्या बनेगा, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, और ये माइनस दो का स्क्वायर माइनस चार और माइनस वन माइनस पाँच हो जाएगा। अरे भाई इतना जितना घेरा हूँ ये क्या होगा, माइनस पाँच होगा। ठीक है, अब क्या करेंगे, बड़ा वाला ब्रैकेट खोल देंगे। तो बड़ा वाला ब्रैकेट खोलेंगे तो ये माइनस जाएगा और ये प्लस पाँच आएगा, तो पाँच को पहले लिख दो, <clears throat> माइनस इसको बाद में लिखो। ठीक है, माइनस जाएगा यहाँ प्लस पाँच लिख दिया, माइनस जाएगा इस ब्रैकेट के पहले तो माइनस कोष्टक में उतना। अब क्या करना है, ध्यान से सुनिए, हम्म ध्यान से सुनिए। अब इसको सूत्र के फॉर्मेट में ढाल देना है। पाँच को लिखेंगे करड़ी में पाँच का स्क्वायर माइनस एक्स प्लस टू का स्क्वायर। अब कहोगे कौन सा सूत्र लगा सर, तो ये वाला लग जाएगा बेटा। देखो तुम ये वाला सूत्र तुमको याद होगा, नहीं याद है तो मैंने बताया ना गूगल में कैसे सर्च करेंगे तो सारा samakalan का सूत्र आपको फ्री में मिल जाएगा, वो भी मैंने लिखा है, मैंने तैयार किया है। ठीक है, इस पर भी कौन सा सूत्र लगेगा, हाँ सेम सूत्र लास्ट में sine inverse x by A हो जाएगा। सेम सूत्र क्या है, एक बटा दो कोष्टक यक्स, सेम चीज़ जो करड़ी में लिखा वही चीज़ यहाँ, फिर A square sine inverse x by A, बस यही सूत्र इसमें लगा दीजिए। क्या है, ए की जगह करड़ी में पाँच, यक्स की जगह यक्स प्लस टू, इसका ध्यान रखिएगा बस। शशिकला को आता होगा। क्या है, एक बटा दो लिखना है, कोष्टक बनाना है, यक्स लिखना, पूरी करड़ी उतार देना है, यक्स मतलब यक्स प्लस टू, पूरी करड़ी उतार दो, फिर प्लस लिखना ए स्क्वायर यानी कड़ी में पाँच का स्क्वायर, फिर क्या लिखना sine inverse x by a, x मतलब एक्स प्लस टू बट ए, ए का मतलब क्या है, ए का मतलब कड़ी पाँच है बस। आइए एक लाइन और तकलीफ है, कड़ी पाँच और इसको सॉल्व करेंगे तो एक क्वेश्चन ही वापस आ जाएगा। क्वेश्चन ऊपर है, क्वेश्चन कहाँ ऊपर मैं दिखा दूँ, यही आएगा, ये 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 one minus four x minus x square, ठीक है। कड़ी पाँच का स्क्वायर पाँच, sine inverse x plus two upon five, कड़ी में पाँच, लास्ट में सी, ये हुआ आपका आंसर, ठीक है। और अगर आपको समाकलन शुरू से आखिरी तक फ्री में मुझसे पढ़ना है, इंटरनेट पर यूट्यूब पर फ्री में पढ़ना है, तो आप क्या करोगे, लिखोगे अंग्रेजी में S A M A K A L A N samakalan, फिर आगे लिख देना एम SOLUTION, ठीक है। बस समाकलन लिख के उसके आगे एम SOLUTION लिख के सर्च करना है यूट्यूब में, तो मेरे बारह बारह घंटे का दो वीडियो पाओगे, दोनों को शुरू से देखना, भगाना एक भी मिनट नहीं है। एक मिनट दो मिनट भगाओगे समझ लो बहुत कुछ नहीं आएगा, आधे समाकलन पढ़ने के बाद फंसने लगोगे। नहीं भगाओगे, पार्ट वन पहले पूरा देखोगे, नहीं भगाओगे सारा सवाल तुमको समझ में आएगा, पूरी ज़िंदगी आपको भूलेगा नहीं, ठीक है। तो ये भी हो गया। जिन बच्चों को लगता है कि आंसर नहीं आ रहा है तो वे बच्चे एक बटे दो का अंदर गुणा कर देंगे, यहाँ पे यहाँ पे तो आ जाएगा, ठीक है। दो का अंदर गुणा करो तो पाँच बटे दो हो जाएगा, आंसर में यहाँ पाँच बटे दो दिया होगा, यहाँ पर भी बटे दो दिया होगा, ठीक है। तो वो आप इतने ना समझ मत बनना कि बटे वाला नहीं आया तो रोने लगना, कहना सर जी गलत बता रहे। नहीं, एक बटे दो का हरदम अंदर गुणा करोगे तो हर आंसर मैच करेगा। पिछले सवाल में भी एक बटे दो का अंदर गुणा करोगे तो इतना बटे दो तीन बटे दो हो जाएगा, आंसर मिलाओगे तो यहाँ तीन बटे दो दिया है, तो तुम एक बटे दो का अंदर गुणा कर लेना, समझे। इसमें भी वही काम है, दो है तो दो का अंदर गुणा करो, दो दो कट जाएगा, यहाँ दो नहीं रहेगा, एक बटे दो का अंदर गुणा करो दो दो कट जाएगा, इसके बटे दो रहेगा। तो तुम ये मत सोचना कि मेरा उत्तर गलत है, तुम ये सोचना यार मेरी समझ गलत थी, मैं समझ नहीं पाया, ये तो वही चीज़ है, ठीक है। <laughs> हाँ चलिए मेरे भाई अगले क्वेश्चन पे आते हैं। X square plus four x minus पाँच, देखिए ध्यान से कौन सा सवाल है, ये छठवां है। X square plus four x minus पाँच, इसमें भी आप जुगाड़ बनाइए, A square plus four x plus नौ माइनस चार लिख देते हैं। ये भी तो पाँच है, हाँ ये भी तो पाँच है। अच्छा माइनस में आना चाहिए, माइनस में पाँच आना चाहिए था ना, तो इसको लिख देते हैं चार माइनस नौ। लो माइनस में पाँच था तो ये भी माइनस में पाँच आएगा, ठीक है। चलो भाई डी एक्स, अब यहाँ से इधर क्या बन जाएगा, सूत्र बन जाएगा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, नौ को लिख देंगे तीन का स्क्वायर। अब हम इसको नहीं करेंगे, हम इसको नहीं करेंगे क्यों, क्योंकि भैया ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ए जे वाला ध्यान दीजिएगा, कड़ी में एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस कड़ी में तीन का स्क्वायर, ये सवाल इसी सूत्र पे हल हुआ है, तो तुम भी बाबू इसी सूत्र पे ये सवाल कर देना। मैं सूत्र लिख दे रहा हूँ तुम्हारे लिए, इतना कर सकता हूँ बेटा, ठीक है, इतना आपके लिए मैं कर सकता हूँ, आपके लिए मैं इतना उंगली पकड़ा के आपको चला सकता हूँ, ठीक है। चलिए क्या रहेगा, लाग एक्स प्लस रूट में सेम चीज, ठीक है बेटा। अगर आप अब तक मेरा वीडियो प्यार से इज्जत से देखे होंगे तो ये सवाल खुद करिए और अपने आंसर में जाके आंसर देखना, ठीक है। आंसर नहीं आएगा तो ये जो एक बटे दो शुरू में है ना, इसका अंदर अंदर गुणा कर देना, बस काम खत्म। अब तुम्हें मैं सातवां सवाल इसी तरह हिंट करके छोड़ूंगा, one plus three x minus x square, one plus three x minus x square, ठीक है। चलो माइनस कॉमन ले लो, जब भी एक्स स्क्वायर माइनस में हो तो इसको प्लस बनाने के लिए माइनस को कॉमन लिया जाता है, ठीक है। आ जाइए, माइनस कॉमन लीजिए तो ये प्लस बन जाएगा, ये माइनस बन जाएगा, ये भी माइनस बन जाएगा। चलिए A square minus two into A into B की जगह पर क्या लिखेंगे, थ्री आ जाता है, थ्री अपॉइंट टू लिखिए, इसका गुणा करोगे तो यही आएगा केवल माइनस थ्री एक्स, देख लो दो दो कट जाएगा तो थ्री एक्स वही ना आया। हाँ अगर इसको कैसे लाया जाता है इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हो तो मेरा देख लेना वीडियो बारह घंटे वाला, मज़ा आ जाएगा तुम्हें। हम्म A square minus two A B plus B square, इसी को जोड़ेंगे, इसी को घटाएंगे, ठीक है, लास्ट में माइनस वन है उसको लिख देंगे चुपचाप, ठीक है। कहोगे ये कैसे हो रहा सर, अरे यार तुम इस लाइन में जो देख रहे हो ना, इसमें कुछ नहीं, बस यही लिखा हूँ, यही तीनों चीज़ यहाँ भी है। दिखाऊं कैसे, देख लो ध्यान से। अगर ये चीज़ हम हटा देते हैं तो दो से दो काट दो, एक्स स्क्वायर यहाँ, दो से दो काट दिया थ्री एक्स यहाँ, माइनस वन यहाँ, है ना वही चीज़। बस यहाँ जो अभी बढ़ा दे रहा हूँ यही चीज़ जुगाड़ है। ये आता कैसे है इसी से पता चल जाए, इसी से जो यहाँ आएगा उसी को यहाँ जोड़िए, यहाँ घटाइए, दोनों पे स्क्वायर लगा दीजिए। अब इससे इधर क्या बन जाएगा, एक्स माइनस तीन बटे दो का होल स्क्वायर, ठीक है। यही तो कमाल है, इसी का तो आपको नंबर मिलेगा, एक्स माइनस तीन बटे दो का होल स्क्वायर। और ये माइनस नौ बटे चार हुआ, और ये माइनस वन हुआ, ठीक है। अब माइनस नौ बटे चार माइनस वन को अलग कहीं देख लीजिए कितना होता है, चार एकम चार माइनस नौ माइनस चार बटे चार, तेरह माइनस तेरह बटे चार, इसको कड़ी में तेरह बटे दो का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है ना। इसको क्या लिख देंगे, कड़ी में तेरह बटे दो का होल स्क्वायर। ये लगता है पूरा सवाल हम ही को करना पड़ेगा, आपके भरोसे छोड़ेंगे तो आप गलत कर देंगे। ये कोष्टक जैसे है वैसे लिख दो, और ये चार एकम चार, नौ चार तेरह, यानी करड़ी में तेरह बटे दो का होल स्क्वायर, ठीक है, ठीक है ना। अब ये बड़ा वाला कोष्टक यहाँ भी बंद कर दीजिए, गलती हो रहा था। अब बड़ा वाला कोष्टक हटाएंगे तो ये माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ पे माइनस लग जाएगा, यहाँ पे जहाँ रगड़ रहा हूँ। तो पहले प्लस वाले लिखिए, फिर इसको लिखिए, ठीक है। अब ये कौन से सूत्र पे आया भाई, A square minus X square, इस वाले फार्मूले पे। मैं बगल में सूत्र लिख रहा हूँ, आप समाकलन का सवाल बोर्ड में हल करना तो ये ज़रूरी नहीं कि आप भी बगल में लिखो, मैं बगल में लिख रहा हूँ ताकि आपको समझा सकूँ, ठीक है। मैं बगल में लिख रहा हूँ ताकि आपको समझा सकूँ, ठीक है भाई। देख लेता हूँ इसका सूत्र में, हम्म, साइन इनवर्स वाला ही है, प्लस में होता है क्या, हम्म, हाँ ये प्लस में होगा, मुझे कुछ मिस्टेक लग रहा है ये सूत्र, ठीक है।
क्योंकि एक बार इधर साइन इनवर्स वाला यूज हुआ है। नहीं नहीं ठीक है, ठीक है, प्लस में ही है बेटा, plus a square sine inverse x by a, ठीक है। चलो तो भाई कुछ है नहीं इसमें, क्या लिखना है, एक बटे दो, फिर क्या लिखना है एक्स, एक्स मतलब ये वाला ब्रैकेट, फिर क्या लिखना, पूरी पूरी करड़ी बना देना है, फिर plus a square, a square का मतलब करड़ी में तेरह बटे दो का स्क्वायर करेंगे तो तेरह बटे चार हो जाएगा। Sine inverse x by a, x का मतलब x minus three upon two और ए का मतलब करड़ी में तेरह बटे दो, इतना बड़ा, ठीक है। अभी ये बड़ा कोष्टक इधर मैंने शुरू किया, उधर बंद नहीं किया। आप लोगों से, से अधिकतर छात्र ये गलती करते हैं, एक्स माइनस तीन बटे दो और रूट के अंदर ये सब सॉल्व करने में क्या आएगा, क्वेश्चन ही वापस आता है। तो क्वेश्चन क्या था हमारा, क्वेश्चन हमारा था ऊपर चला गया one plus three x minus x square, ये था, प्लस तेरह बटे चार, देखो दो का एक्स में गुणा करेंगे तो जाएगा two x minus three upon two whole upon और में तेरह बटे दो, ठीक है। आ रहा समझ में इतना। अब क्या करेंगे, दो से दो को काट लेंगे अगली बार और बाकी जो चीज़ जैसे है वैसे लिख देंगे। दो का एक्स में गुणा करेंगे तो हो जाएगा two x minus three upon two, root में वही चीज़, ठीक है, तेरह बटे चार, साइन इनवर्स दो दो कट गया, दो एक्स माइनस तीन बटे में करड़ी में तेरह। पूरा ईमानदारी से जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं, भगवान करें कि वो भी इसी तरह से जैसे मैं यहाँ हल कर रहा हूँ आपके लिए, ऐसे आप परीक्षा में हल करिएगा एग्जामिनर के लिए, ठीक है। जैसे आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है, आप दिल खुश होकर के प्यार अपना comment में लिख रहे हो, ऐसे ही खुश होकर कलम से आपका भाग्य लिखेगा वो परीक्षा में आपकी कॉपी जो चेक करेगा, वो आपका भाग्य, वो आपका नंबर लिखेगा, वो भी खुश होकर के लिखेगा। तो प्यारे बच्चों, ईमानदारी से वीडियो को लाइक कर दीजिए यार, ठीक है। अगला सवाल आठवां सवाल, एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स, बहुत मस्त है।
एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स। देखो मैं हूं तो कोई गम नहीं है और आप भी किसी से कम नहीं हैं। देखिए A square plus two into A into B की जगह क्या लिखें कि गुणा करने पर तीन एक्स आया था, बट ये तीन बटे दो लिखो, plus B square minus B square. कहोगे सर इतना लंबा कैसे लिख देते? अरे यार ये सब वही है, सिर्फ इतना ही तो नीचे लिखा है। देखो अगर ये हम हटा दें, प्लस माइनस से काट दें, दो से दो काट दें तो क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर प्लस तीन गुणे एक्स तीन एक्स, यही तो बचा। ये सब आ कैसे रहा है? ये सब आप हमारा जब कोर्स बाई करोगे तो वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा देर तक समझाऊंगा मैं, बहुत लेट तक, कई बार रिपीट मारूंगा, तुम्हारे दिमाग में भर दूंगा। वैसे भी तुम समझदार हो, समझ गए। यहाँ से लेके यहाँ तक से हम सूत्र बन जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, एक्स प्लस तीन बटे दो का होल स्क्वायर और माइनस तीन बटे दो का होल स्क्वायर, बस। अब इसको मैं नहीं करूँगा, क्यों? क्योंकि जो सूत्र इसमें लगेगा वही सूत्र इसमें लगा है, इसमें नहीं है, हाँ इसमें ये वाला, जे वाला x square minus A square, यही वाला फार्मूला किसमें, इसमें हो जाएगा ना। छोड़ दूँ? नहीं छोड़ूंगा। क्या होता है एक बटे दो एक्स मतलब यही चीज़ पूरा लिख दो, फिर कड़ी में सेम चीज़ उतार दो, प्लस ए स्क्वायर यानी कड़ी में तीन बटे दो का स्क्वायर करो, नहीं तीन बटे दो है ना ये। फिर क्या है जरा सूत्र देख लीजिए, सूत्र आप देख लीजिए, A square log x plus same चीज़, तो यहाँ ए स्क्वायर हो गया, लाग एक्स का मतलब यही एक्स प्लस तीन बटे दो प्लस करड़ी में सेम चीज़, सेम चीज़ का मतलब पूरी करड़ी, ठीक है। अब क्या होगा, अब क्या होगा देखिए, बहुत आसान काम है। अब ये कोष्टक वाली चीज़ जैसे है वैसे ही रह जाएगा, इसका SOLUTION क्वेश्चन ही वापस आता है। क्या है क्वेश्चन, एक्स स्क्वायर प्लस कितना एक्स है भाई, तीन एक्स है, इतना ही आएगा ये, ठीक है। ये नौ बटे चार हो गया, लाग एक्स प्लस तीन बटे दो करड़ी में वही आएगा एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स, ठीक है, लास्ट में सी आंसर, ठीक है भाई। कोई परेशानी किसी को? हाँ किसी को नहीं परेशानी। अगर बुक में आंसर ना आए तो बाहर वाले एक बटे दो का अंदर गुणा कर देना, बस नौ बटे आठ हो जाएगा, ये, ये दो एक्स प्लस तीन बटे चार हो जाएगा, लेकिन नहीं गुणा करिएगा सही रहेगा। हम्म, नहीं गुणा करिएगा तो सही रहेगा। और यहाँ पर माइनस है, सूत्र में गलती हमने लिखा, यहाँ माइनस है, ठीक है, यहाँ भी माइनस है, ठीक है, यहाँ पे माइनस है, सूत्र में कहीं कहीं भूल हो जाता है, ठीक है। मेरे प्यारे रसगुल्लों, मेरे जिगर के छल्लों, बेस्ट ऑफ लक, बेस्ट सवाल था। अगला सवाल भी मैं कर दूं, नौवां सवाल, एक धन नौ एक्स स्क्वायर बटे नौ, बड़ा टेढ़ा है तो हमारे छात्र डरे हुए हैं, ऐसे है, ऐसे है तो क्या करेगा, परेशान करेगा ना ना ना। देखिए नौ का एक में गुणा कर लीजिए, नौ एक कम नौ प्लस एक्स स्क्वायर होल अपान नौ, ठीक है। चलिए बटे का नौ बाहर निकाल दो, एक बटे तीन हो जाएगा, कौड़ी में क्या बचेगा नौ, नौ को लिखो तीन का स्क्वायर यक्स स्क्वायर, अरे यार बटे का नौ नीचे बाहर गया, तीन बन गया, एक बटे तीन, तो ऊपर वाले नौ को तीन का स्क्वायर, ऊपर वाले एक्स स्क्वायर। अब तुमको पता है ना, यही सूत्र इसमें लगे होने वाला है। हाँ, इसका सूत्र किसको किसको याद है comment में लिखो, बहुत आसान सूत्र है इसका। क्या है इसका, क्या है इसका, आ, सारे सूत्रों की लिस्ट हमने लिखा था एक जगह, हाँ मिल तो गया, मिल गया मुझे सारे सूत्रों की लिस्ट। कहाँ गया जी, मैंने झूठ में कह दिया मिल गया, अब मिला है, हम्म मिल गया, हाँ अब सही है, ठीक है। क्या रहेगा यहाँ, एक बटा दो कोष्टक में यक्स रूट में सेम चीज A square plus X square plus A square sine inverse X by A, नहीं ए स्क्वायर लाग करके है, लाग एक्स प्लस रूट में सेम चीज।
बस अब आपकी बारी है, आप इसको करिए चाहे ना करिए, लेकिन मैं आपके भरोसे नहीं, मैं खुद कर दे रहा हूँ, ठीक है। देखो क्या लिखना, देखो एक बटे दो लिखना है, लिख दिया। कोष्टक में फिर क्या लिखना, यक्स रूट में सेम चीज़, यानी लिखना यक्स रूट में सेम चीज़, सेम चीज़ यही वाला ऐसे। फिर क्या लिखना, प्लस ए स्क्वायर यानी तीन का स्क्वायर, लाग लिखो, फिर यक्स प्लस रूट में सेम चीज़, तो ये सेम चीज़ लो लो तुम्हारी इच्छा पूरी हुई। मैंने इसको एक बटे छः बनाया, यक्स रूट में इसको करेंगे नौ प्लस यक्स स्क्वायर प्लस नौ लाग यक्स प्लस रूट में नौ प्लस यक्स स्क्वायर। बस भाई बस, जाने दो जाने दो, आंसर आने दो। बहुत मन करे तुम्हारा तो एक बटे छः का अंदर इसमें इसमें गुणा कर लो, नौ और छः काट के तीन बटे दो बना देना, नहीं तो ऐसे ही रहने दो, ऐसे ही सही है। हम्म तो भगवान आपका भला करें, भगवान आपको अच्छे नंबरों से पास करवाएं, ठीक है, यही मैं उम्मीद करता हूँ। और जो बच्चे हमसे जुड़ चुके हैं मैं उनके लिए पूरी मेहनत कर रहा हूँ, आगे भी और ज़्यादा मेहनत करूँगा। हाँ, दीपावली दशहरा होली की तरह ऑफलाइन जैसे स्कूल में ट्यूशन में छुट्टी होता है तो हम भी वीडियो कॉल का बैच उसी तरह छुट्टी करते हैं, क्योंकि ऑफलाइन की तरह है ना ट्यूशन। उस टाइम हम रहेंगे तभी पढ़ाएंगे, उस टाइम आप रहेंगे तभी पढ़ेंगे, तो थोड़ी बहुत नाराज़गी हो जाती है बच्चों की, कहते हैं सर छुट्टी हो जाता है, ऑनलाइन में कहाँ कोई छुट्टी करता है। सही है नहीं करता, लेकिन आप स्वयं उस टाइम पे खेतों में हैं, दीवार बाज़ार में हैं, रिश्तेदारी में हैं, खरीदारी में हैं, इस नाते छुट्टी कर दिया जाता है। खैर ओवरऑल मिला जुला के बहुत बेस्ट हम मेहनत करेंगे आपके साथ, ताकि आपका नंबर भी बेस्ट से बेस्ट आए। Thank you.